दोस्तों स्मार्टफोन आप कोई भी ब्रांड का ले लो, वीवो, ओप्पो, सैमसंग, रियलमी या फिर शाओमी, या कोई भी ले लो, mid range, entry level, upper mid range या फिर कितने का भी ले लो, 5,000, 10,000, 15,000 या फिर 20,000। आपको गाइस आपका स्मार्टफोन 6-8 महीने बाद आपका स्मार्टफोन हैंग होने लगता है और या फिर लैग होने लगता है। ये गाइस हैंग और लैग होने की वजह से आपका स्मार्टफोन जो है काफ़ी ज़्यादा स्लो काम करता है, आपका डेटा का स्पीड काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, उसका चार्जिंग स्पीड काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाता है और आपका बैटरी काफ़ी जल्दी ड्रेन होता है। और तो और गाइस आपका डेटा पैक भी काफ़ी जल्दी खत्म हो जाता है। तो गाइस ये होता है आपके स्मार्टफोन का हैंग या लैग होने का निशानी। तो गाइस इस समस्या से बचना कैसे आपको, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, पूरा मैं आपको एक एक स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप इससे बच सकते हो। और गाइस तो अब वीडियो को शुरू करते हैं। और गाइस देखो, फर्स्ट पॉइंट हमारा होता है कि हमारा स्मार्टफोन जो है हैंग या लैग करता ही क्यों है, मेन कारण होता क्या है। तो देखो स्मार्टफोन हमारा जो है बैकग्राउंड प्रोसेस होता है। हमारे स्मार्टफोन में बैकग्राउंड प्रोसेस होता क्या है, देखो हमारा स्मार्टफोन जब पॉकेट में भी हो या फिर कहीं भी रखा हो तो उसमें अंदर में जो भी ऐप है उसका ऐप हमेशा ऑन ही रहता है। ऐप आपका जो है अंदर में आपका स्मार्टफोन का ऑन होता है और आपका स्मार्टफोन का डेटा, बैटरी या फिर आपका स्मार्टफोन का परफॉर्मेंस जो है उसको एक्सेस करते रहता है। आपका स्मार्टफोन जो हमेशा जो है अपने बैकग्राउंड ऐप के प्रोसेस में ही लगा रहता है, जिसकी वजह से आपका स्मार्टफोन स्लो काम करता है। वो एक अलग प्रोसेस होता रहेगा और आप जब कोई ऐप ओपन करोगे तो उसका प्रोसेस एक अलग होगा। तो मतलब दोनों प्रोसेस को मिला के आपका स्मार्टफोन जो है उस पर काफ़ी ज़्यादा लोड पड़ता है और आपका स्मार्टफोन जो है स्लो काम करता है। तो यही होता है कारण आपका स्मार्टफोन का स्लो काम करने का। अब इन सब समस्याओं से बचने के लिए हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें अपने स्मार्टफोन का जो भी हमारा फालतू ऐप है, जो भी हमारा ब्लॉटवेयर है, उसको हमें अपने स्मार्टफोन से अनइंस्टॉल कर देना है। अगर वो अनइंस्टॉल नहीं होता है तो हमको उससे फोर्सफुली डिसेबल कर देना है, जिससे कि वो हमारे ऐप में या हमारे स्मार्टफोन में बैकग्राउंड प्रोसेस नहीं कर पाएगा। और अगर हमारे स्मार्टफोन में बैकग्राउंड प्रोसेस होगा ही नहीं तो हमारा डेटा बैटरी ये कंज्यूम नहीं कर पाएगा और हमारा डेटा बैटरी जो है बचेगा और स्मार्टफोन पे उतना ज़्यादा लोड भी नहीं पड़ेगा और स्मार्टफोन हमारा हैंग नहीं होगा। ये पहला स्टेप। अब गए सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में हमें अपने स्मार्टफोन को स्विच ऑफ कर देना जब भी उसका यूज नहीं हो तब। जैसे कि गाइस रात के समय में हम अपने स्मार्टफोन का यूज नहीं करते हैं तो सिंपली हमें उसे स्विच ऑफ कर देना है। इससे होगा क्या कि हमारे स्मार्टफोन का जो भी बैकग्राउंड प्रोसेस होता है वो नहीं होगा, क्योंकि हमारा स्मार्टफोन ऑफ है तो हमारा बैकग्राउंड में कोई भी प्रोसेस नहीं होगा, कोई भी ऐप हमारे स्मार्टफोन का यूज नहीं कर पाएगा। इससे होगा क्या कि हमारा स्मार्टफोन जो है हैंग भी नहीं होगा, लैग भी नहीं होगा और स्मार्टफोन हमारा बिल्कुल रिलैक्स हो जाएगा। इससे जब आप कल सुबह अपने स्मार्टफोन को ऑन करोगे तो देखोगे कि आपका स्मार्टफोन का स्पीड जो है डबल हो चुका है और वो हैंग और लैग भी नहीं करेगा। गाइस अब बात करते हैं स्टेप 3 की। तो स्टेप 3 में हमें करना क्या है गाइस, स्टेप 3 में हमें जो है अपने स्मार्टफोन में जो भी ऐप है उसका लाइट वर्जन यूज करना है। जैसे गाइस हमारा सोशल मीडिया ऐप जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, इसमें होता क्या है कि हमारा जो भी फेसबुक का मेन ऐप होता है बड़ा वाला, उसका MB होता है 70 MB और हमारा छोटा वाला जो भी लाइट ऐप होता है उसका MB होता है मात्र 1 MB या 1.5 MB। तो गाइस देखो इतना बड़ा डिफरेंस है आपको ऐप के साइज में। और गाइस ये आपका डेटा भी कम लेगा, इंटरनल भी कम खाएगा और आपका रैम भी कम खाएगा और आपका बैकग्राउंड प्रोसेस भी कम करेगा। इससे होगा क्या कि स्मार्टफोन का जो है हैंग नहीं करेगा, लैग नहीं करेगा, क्योंकि कोई भी बैकग्राउंड प्रोसेस होगा ही नहीं। आपको इस पता होगा कि हमारे स्मार्टफोन में सबसे ज़्यादा कोई अगर बैकग्राउंड प्रोसेस करता है तो वो हमारा होता है social media app. Social media app हमारे फ़ोन में हमेशा ही एक्टिव होता है और एक्टिव होकर वो हमारे फ़ोन को लैग या हैंग करता है। तो ये आपको कर देना है। और गाइस अपने स्मार्टफोन सेटिंग में जाके आपको बैटरी ऑप्टिमाइजेशन को ऑन कर देना है और आपको सारे ऐप पे बैटरी ऑप्टिमाइजेशन लगा देना है, जिससे कि आपका स्मार्टफोन में जो है कोई भी ऐप हमेशा के लिए एक्टिव नहीं रह पाएगा और आपका स्मार्टफोन का सिस्टम ही उस ऐप को क्लोज कर देगा। गाइस अब बात करते हैं फोर्थ स्टेप की। तो फोर्थ स्टेप में हमें करना यह है कि हमारे स्मार्टफोन का जो भी इंटरनल स्टोरेज है उसको हमेशा फ्री रखना है। तो फ्री हम करेंगे कैसे? गाइस फ्री करने के लिए आप जो अपने स्मार्टफोन का जो भी डेटा है उसका बैकअप ले सकते हैं, अपने SD card में उसको ट्रांसफर कर सकते हैं। बट आपको एक चीज़ याद रखना है यहाँ पे, आपका SD card जो है कम से कम मिनिमम क्लास 10 का होना चाहिए। क्लास 10 मतलब कि SD card का एक अपर वर्जन होता है जो कि आपके स्मार्टफोन को काफ़ी ज़्यादा फास्ट रखता है, जो कि एक फास्ट SD card होता है। तो आपको क्लास 10 वाले में ही ट्रांसफर करना है अपने डेटा को। गाइस इससे होगा क्या कि आपके स्मार्टफोन का जो है जो भी स्पीड होगा उसका डबल हो जाएगा और आपका स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा फ्री हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका स्मार्टफोन फास्ट काम करेगा। गाइस अब बात करते हैं पाँचवें स्टेप की कि पाँचवें स्टेप में हमें करना क्या है। तो गाइस पाँचवें स्टेप में हमें जो है अपने स्मार्टफोन में कभी भी मेमोरी कार्ड यूज नहीं करना है। मेमोरी कार्ड मतलब ऐसा नहीं कि यूज नहीं करना है, ऐसा यूज नहीं करना है जो कि फालतू SD card हो जिसका कि स्पीड काफ़ी ज़्यादा स्लो हो। गाइस हमारे स्मार्टफोन का जो इंटरनल स्टोरेज होता है उसका स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है, वो हमारा काफ़ी ज़्यादा फास्ट मेमोरी कार्ड होता है। लेकिन हम जो मेमोरी कार्ड अपना लगाते हैं 150-200 का, वो काफ़ी ज़्यादा स्लो होता है, जो कि कभी भी हमारे इंटरनल स्टोरेज का मुकाबला कर ही नहीं सकता। अगर आप कोई भी डेटा अपने SD card में ट्रांसफर ही करते हो अपने इंटरनल स्टोरेज से, तो गाइस वो डेटा सही से पहले बात तो वर्क नहीं करेगा, और करेगा भी तो आपके स्मार्टफोन को स्लो कर देगा। क्यों? क्योंकि गाइस आपका स्मार्टफोन में जो है वो SD card काफ़ी ज़्यादा स्लो काम करेगा। कोई भी आप ऐप ओपन करोगे, कोई भी फाइल ओपन करोगे तो काफ़ी ज़्यादा स्लो होगा, आपका रैम ज़्यादा खाएगा, आपका इंटरनल स्टोरेज का कभी मुकाबला कर ही नहीं पाएगा। क्योंकि गाइस अगर मैं आपको बताऊँ तो वो ये रहा आपका इंटरनल स्टोरेज और ये रहा आपका मेमोरी कार्ड। देखो कितना का डिस्टेंस है, ये बहुत बड़ा डिफरेंस होता है गाइस, जो कि करीबन कई सौ MB का स्पीड का मुकाबला होता है, बीच का डिफरेंस का बात करोगे आप तो ऐसा होता है। तो गाइस आपका SD card कभी भी यूज करो तो आप SD card कम से कम क्लास 10 का यूज करो। क्लास 10 मतलब काफ़ी ज़्यादा फास्ट वर्जन होता है मेमोरी कार्ड का। मेमोरी कार्ड में गाइस काफ़ी तरीके के मेमोरी कार्ड आते हैं, उसमें एक स्लो होता है एक फास्ट होता है। तो आपको फास्ट वाला यूज करना, स्लो वाला यूज कभी भी नहीं करना। आपको स्लो वाला यूज करने की वजह से आपका जो है स्मार्टफोन भी स्लो होगा, लैग करेगा, हैंग करेगा। तो ये हुआ आपका पांचवा स्टेप। अगर गाइस आपने सारे स्टेप फॉलो किए फिर भी गाइस अगर आपका स्मार्टफोन सही नहीं होता है, हैंग होता ही है, बैटरी ड्रेन होता ही है, तो आपके लिए एक ब्रह्मास्त्र है। मैं बताता हूँ ब्रह्मास्त्र क्या होगा। गाइस वो ब्रह्मास्त्र अपने स्मार्टफोन को फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दो, अपने स्मार्टफोन का जो भी हार्ड रीसेट मार दो एक बार। गाइस अपने स्मार्टफोन का हार्ड रीसेट मारने से होगा क्या, आपका जो भी मालवेयर होगा, जो भी उसके अंदर बैड एप्लीकेशंस होंगे, जो भी उसके अंदर फालतू के कचरे भरे होंगे, वो सारे साफ हो जाएंगे एक बार में। आपका स्मार्टफोन बिल्कुल ही रिलैक्स हो जाएगा और आपका स्मार्टफोन जो है बिल्कुल ही प्रॉपरली काम करने लगेगा, बिल्कुल फास्ट हो जाएगा, डबल स्पीड हो जाएगा उसका। और गाइस वैसे भी आपको हमेशा अपने फ़ोन को एक साल के अंदर अंदर एक दो बार रीसेट मारना ही चाहिए, जिससे कि आपका स्मार्टफोन हमेशा स्लो काम नहीं करेगा, फास्ट काम करेगा। इससे आपका जो है रैम भी काफ़ी ज़्यादा फ्री होगा और आपका स्मार्टफोन फास्ट काम करेगा ही करेगा। सो गाइस यही थे कुछ स्टेप। तब तक के लिए गाइस जय हिंद, keep safe and get right to tech.